सल्मान खान एक बाव फिर छोटे परदे पर अपने पसंदिदा शो के साथ कमबैक करने की तैयारी कर रहे हैं क्यूंकि बस कुछी महीनों बाद टीवी का सबसे बड़ा रियालिटी शो बिग बॉस 14 शुडू होने वाला है सूतरो की माने तो इस साल सितंबर के महीने में बिग बॉस 14 को ऑन एर करने की तैयारी चल रही है और तीन पॉपिलर सेलब्स के बिग बॉस 14 से जुड़ने की खबरे तेजी से उर रही है सबसे पहले बिग बॉस 14 से सल्मान खान की रजामंदी के बाद इस शो के आगे के काम को शुरू किये गए और सूतरों की माने तो एक्टर शेकर सुमन के बेटे अध्यान सुमन नागिन फेम निया शर्मा और टीवी के पॉपलर एक्टर विवियान डिसेना की बिग बॉस से जुरने की कनफरमेशन मिल गई है और ये तीनों सेलेप्स का पिछले वक्त में चर्चित विबाद भी हो चुका है जिस कारण शो में इन सेलेप्स के प्रती दर्शिकों की दिल्चस्पी बन सकती है विल बिग बॉस 13 अब तक का सबसे लंबा और सबसे मनुरंजक सीजन रहा है ऐसे में बिग बॉस 14 को लेकर मेकर्स और दर्शिकों की उमीदे कई गुना बढ़ गए है कोरना वाइरस के कारण लंबे समय से चल रहे लॉकडाउन में भी टीवी का सबसे बड़ा रियालिटी शो बिग बॉस की तयारिया नहीं रुकी है और अब खबरों के मताबिक बिग बॉस 14 पर काम जोर शोर से शुरू हो चुका है कहा जा रहा है कि इस पर बिग बॉस की थीम जंगल के इर्दगिर्द होगी वहीं सीजन 14 में 16 कंटेस्टन्स में से 13 सलेप्स होंगे और 3 कॉमिनर होंगे वहीं बिग बॉस 14 के लिए प्रतिभाग्यों के सेलेक्शन भी शुरू हो चुके हैं जिसके लिए टिक टॉक स्टार आमिर सिद्धिकी को शो के लिए अप्रोच किया गया है और बिग बॉस 14 के लिए आमिर सिद्धिकी से संपर्क किया गया है आपको बता दे यूटूब और टिक टॉक कम्यूनिटी के बीच हुए विवाद के बाद आमिर सिद्ध की चर्चा में आये थे आमिर ने टिक टॉक को यूटूब से बहतर बताने वाला एक वीडियो बनाया था जिसके बाद यूटूबर कैरी मिनाती ने आमिर को जम कर रोस्ट कर दिया था विवाद बढ़ते देख टिक टॉक ने आमिर का एकाउंट सस्पेंड कर दिया था इसलिए प्रोडक्शन हाउस के करीबी सूत्रों के मुताबिक निर्माताओं ने आमिर से उनकी कॉन्ट्रवर्शल इमेज के करण शो के लिए संपर्क किया है हाला कि आमिर की एंट्री को लेकर अभी तक कोई ओफिशल कन्फरमेशन नहीं मिली है टीवी का सबसे बड़ा कॉन्ट्रवर्शल रियालिटी शो बिग बॉस 14 की अपतायारी शुरू हो गई है और बहुत जल्दी बिग बॉस 14 के प्रतिभागयों का चुनाओं भी शुरू होने वाला है कुछ महीने पहले ही बिग बॉस 13 खत्म हुआ है और सभी प्रतिभागी सोशल मीडिया पर ट्रेंड में रहते हैं और खबरों की माने तो बिग बॉस 14 में इस बार कॉमेनर्स के लिए भी जगा बनाई गई है और कॉमेनर्स के चुनाओं के लिए अगले महीने में से ओडिशन शुरू किये जाएंगे वो भी वीडियो कॉल के जरिये मिस्टर खबरी के ओफिशल इंस्टाग्राम एकाउंट से इस न्यूज को शेयर किया गया है जिसके मताबिक बिग बॉस 14 के घर को जंगल थीम के तहर डिजाइन किया जाएगा साथी एक म्यूजियम का भी रूप दिया जाएगा और तीन से चार एक्साइटिंग कॉमेनर्स के सेलेक्शन के बाद सेलिब्रेटिस को एप्रोच किया जाएगा